तो दोस्तों आप सोच रहे होंगे यार नोकिया का इस कीपैड मोबाइल में वीडियो कैसे प्ले हो सकता है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में आपको कुछ इसी तरह का वीडियो बनाना सिखाएंगे। यह वीडियो टिकटॉक पे काफ़ी वायरल हो रहा है और इसमें आप अपना खुद का वीडियो लगा करके इसको क्रिएट कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको Kinemaster एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और अगर आप काइनमास्टर का प्रो मोड वर्जन यूज़ करना चाहते हैं तो आप मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबा लें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने काइनमास्टर को ओपन कर लेना है और इसके बाद आपको इस प्लस पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको 9.16 का रेशियो सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आपको एक मीडिया का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ से आपको एक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है जो कि आपको किसी भी कलर का हो सकता है। तो यहाँ मैं उस बैकग्राउंड को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, खींच करके इसका ड्यूरेशन यानी लंबाई यहाँ पे बढ़ा लेते हैं। इसके बाद आपको इसको ओके कर देना है और यहाँ पर दोस्तों आपको उस वीडियो को लेकर आना है जो कि मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उसको डाउनलोड करके यहाँ पे लेके आना है। इसके लिए आपको लेयर में जाना है और यहाँ से आपको मीडिया में जाना है और आपको वो वीडियो सेलेक्ट करके ले आना है। और यहाँ से उसको आपको दोस्तों क्या करना है, यहाँ इस तरह से खींच करके उसकी साइज़ जो है आपको फुल कर देना है। फुल साइज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको यह इतना बड़ा वीडियो है, आपको क्या करना है, यहाँ से इस पर कट करना है, इस पर सिलेक्ट करना है और यहाँ से कैची का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से ट्रिम टू राइट और प्ले हेड कर देना है। अब ये हमारा वीडियो जो है वो हमारा बैकग्राउंड और वीडियो बिल्कुल दोनों बराबर साइज़ का हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर फिर से लेयर में जाना है और मीडिया में जाना है और आपको क्या करना है, आपका कोई भी एक वीडियो सेलेक्ट करके लेकर आना है जो आप यहाँ पर लगाना चाह रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं उसका पहले साउंड ऑफ कर देता हूँ और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह का ये वीडियो है। अब इस वीडियो को आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा छोटा कर लेना है। यहाँ थोड़ा छोटा करने के लिए आपको इस तरह से इसको लेके जाना है। और दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इस वीडियो का जो साइज़ है इसको आपको फिक्स करना है। फिक्स करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको तीन डॉट दिखाई देंगे, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसको सेंड टू बैक कर देना है। यहाँ सेंड टू बैक करेंगे तो ये इसके पीछे छिप जाएगा। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ हमारी पहली वाली लेयर में जाना है इसमें और यहाँ पर इस वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ इधर जाना है और यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा आपको क्रोमा की का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ से इसको इनेबल करना है और इनेबल करने से पहले दोस्तों ये ये याद रखना कि यहाँ जो की कलर है वो आपका ग्रीन रहना चाहिए, तभी आपका जो ये ग्रीन कलर यहाँ से हटेगा। तो अब आपको ओके कर देना है और यहाँ पर इस वीडियो को फिर से आपको सेलेक्ट कर लेना है, इस वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरह से छोटा बड़ा अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है।
तो जैसे कि ये इसमें पूरी तरह से आ जाए। अब हम इसको प्ले करके देखेंगे दोस्तों यहाँ पर। तो तो मैं इसका पहले जो है साउंड यहाँ से बंद कर देता हूँ, जिससे कि आपको कोई डिस्टर्बेंस ना हो। अब मैं इसको प्ले करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह का ये वीडियो हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब इस वीडियो में जो फालतू का पार्ट है इसको यहाँ से हटाने वाले हैं। इसके लिए इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से कैंची पे जाएंगे और यहाँ से trim to right of play head कर देंगे। अब आपको इसको शेयर करना है, शेयर यानी सेव करना है। इसके लिए आपको यहाँ शेयर पे क्लिक करना है
और यहाँ से 1080 और 30 रख के इस वीडियो को एक्सपोर्ट कर देना है, तो ये आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना।